नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SANJAY KUMAR है, मैं civil engineer हूं और मैं गवर्नमेंट प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करवाता हूं। मैं आज आप लोगों को cutting length of ring के बारे में बताने जा रहा हूं। जैसे कि आप इस ड्राइंग में देख रहे हैं, ये जो हमारा कॉलम है और कॉलम का साइज 300 इंटू थ्री हंड्रेड एम एम है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ग्रीन कलर का, वो Ties और Ring कहते हैं उसे। और यहाँ से लेके यहाँ तक जो लेंथ है उसे हम हुक, हुक लेंथ जो है वो हम लेंगे टेन डी। अब देखेंगे टेन डी जो है वो हमारा स्ट्रक्चरल ड्राइंग पे मेंशन रहता है कि टेन डी ले या नाइन डी ले, तो उसके हिसाब से हम लेंगे। तो मैं यहाँ पे टेन डी लिया हूँ। और आप देख रहे हैं यहाँ पे जो सर्कुलर शेप में जो यहाँ पे कॉर्नर पे दिख रहा है वो हमारा कॉलम बार है। और यहाँ से लेके यहाँ तक जो है उसे हम क्लियर कवर करते हैं। ये कॉलम का आउटर एरिया मतलब एज है और ये हमारा Ties है, मतलब Ring है। Ring और आउटर एरिया का जो डिस्टेंस है उसे हम क्लियर कवर कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे नोट लिखा हुआ है क्लियर कवर। फाउंडेशन में हम 50 एम एम, कॉलम में 40 एम एम, बीम में 30 एम एम और स्लैब में 20 एम एम। तो हम अभी हम बात कर रहे हैं कॉलम का, तो हम सिर्फ कॉलम में ध्यान देंगे। कॉलम जो है हमारा 40 एम एम का क्लियर कवर प्रोवाइड करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो Ring जो है उसे हम जब बनाते हैं तो हमें किधर से एंगल फाइंड करना है उसका डायरेक्शन यहाँ पे दिया गया है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। जैसे कि मैं इस stirrup को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैं मूव कर रहा हूँ, ये हमारा सीधा रेनफोर्समेंट है, इसे मैं यहाँ से बेंड कर रहा हूँ इस डायरेक्शन पे। ये यहाँ पे मेंशन है किस डायरेक्शन पे मैं बेंड कर रहा हूँ। तो अब देखेंगे यहाँ से इसका जो एंगल होगा वो हमारा 90 डिग्री, ठीक है। सेम जब यहाँ से रेनफोर्समेंट ऐसा सीधा आ गया तो इसे मैं इस डायरेक्शन पे बेंड कर रहा हूँ, तो हमारे यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल होगा वो 90 डिग्री होगा। सेम हमारा यहाँ से यहाँ तक जो रेनफोर्समेंट आया उसे मैं बेंड यहाँ से कर रहा हूँ, तो हमारा ये एंगल भी 90 डिग्री होगा। बट अब देख रहे हैं यहाँ से मैं जो सीधा रेनफोर्समेंट जो आया उसे मैं बेंड कर रहा हूँ यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ पे हुक भी प्रोवाइड करना है। तो ये जो एंगल हमारा इस डायरेक्शन में हो रहा है 135 डिग्री, ठीक है। जो रेनफोर्समेंट जो इधर जो स्ट्रेट सीधा है उसे भी मैं बेंड कर रहा हूँ इस डायरेक्शन पे, तो हमारा इस ये एंगल भी 135 डिग्री हो रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं नज़दीक से।
यहाँ पे आप देखेंगे one two three numbers of bend है और वो 90 डिग्री का है, और यहाँ पे दो नंबर ऑफ बेंड है 135 डिग्री का, ठीक है। मतलब 90 डिग्री जो बेंड हो रहा है वो हमारा तीन नंबर ऑफ बेंड है और 35 टू नंबर ऑफ बेंड है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे 490 डिग्री बेंड में हम टू डी लेते हैं और 435 डिग्री बेंड में थ्री डी लेते हैं, ठीक है। डी कहने का मतलब डाया ऑफ बार। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेंशन है ये जो रेनफोर्समेंट जो हम ले रहे हैं हुक का, Ring का, ठीक है, ये एट एम एम रेनफोर्समेंट है। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया, ठीक है। अब जैसे कि मैं आप लोगों को इससे पहले जो शॉर्ट जो बनाया हूँ उसमें आप ध्यान देंगे तो एक नोट करके दिया गया है, ठीक है। उस वीडियो में मैं cutting length of clear chair bar के बारे में बताया हूँ। वहाँ पे एक नोट है जिसमें कितने एंगल में कितना डी डिडक्ट करना है वो क्लियर बताया गया है। तो आप अभी देखेंगे, मैं वो नोट को मैं यहाँ पे भी मेंशन करूँगा, ठीक है। तो अब ध्यान से देखेंगे, 445 डिग्री बेंड में one D, 490 degree bend में two D, four one thirty five bend में three D and 180 degree bend में फोर डी लिया जाता है, ठीक है। डी कहने का मतलब है डाया ऑफ बार। अब आइए इसका कैलकुलेशन देखते हैं कि कटिंग लेंथ हम कैसे फाइंड करेंगे इस stirrup का। Stirrup नहीं बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि stirrup जो है वो हम प्रोवाइड करते हैं बीम में और कॉलम में प्रोवाइड करते हैं Ring या Ties, ठीक है। ये ध्यान रखेंगे, जो कॉलम में जो ये Ring प्रोवाइड करते हैं उसे Ring या Ties कहते हैं, हमेशा ये ध्यान रखेंगे। और बीम में stirrup कहते हैं, ठीक है। तो आइए कैलकुलेशन देखते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे calculation two into zero point three hundred minus two into zero point zero four zero plus two into zero point three hundred minus two into zero point zero four zero plus two into ten D minus three into ninety degree minus two into one thirty five degree. यहाँ पे मैं जो मेंशन किया हूँ, यदि आपको यह समझ में आ गया तो आपको टोटल Ring का कैलकुलेशन समझ में आ जाएगा कि कटिंग लेंथ हम कैसे फाइंड करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए two into zero point four zero, four zero क्या है? कॉलम का क्लियर कवर, ठीक, इस कॉलम में।
तो यहाँ पे देखिए zero point zero four zero, ठीक है। अब ये जो हमारा लेंथ है और ये हमारा विड्थ है, तो लेंथ और विड्थ जो है उसका हमारा साइज यहाँ पे मेंशन है 300 hundred into three hundred in M M. यहाँ देखिए लेंथ है हमारा 300 कॉलम का यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब इस कॉर्नर से लेके इस कॉर्नर का लेंथ है 300 और इस कॉर्नर से इस कॉर्नर का लेंथ है 300। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 300 hundred minus two into four zero, कहने का मतलब ये टोटल लेंथ माइनस दोनों साइड का क्लियर कवर, ठीक है। टोटल लेंथ और यहाँ का क्लियर कवर और यहाँ का क्लियर कवर, मतलब दो क्लियर कवर टोटल लेंथ माइनस कर देंगे तो हमारा यहाँ से यहाँ तक का रेनफोर्समेंट का लेंथ फाइंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये वही चीज़ लिखा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए 300 hundred minus two into zero point four zero, यहाँ पे सेम है क्योंकि लेंथ और विड्थ जो है हमारा कॉलम का साइज जो है वो सेम है, लेंथ में भी और विड्थ में भी। देखिए यहाँ पे भी देखेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक लेंथ फाइंड करना है तो ये टोटल लेंथ माइनस दोनों साइड का क्लियर कवर करेंगे तो हमारा ये रेनफोर्समेंट का लेंथ हमें प्राप्त हो जाएगा। सेम चीज़ मैं यहाँ पे किया हूँ, three hundred minus two into zero point zero four zero, तो ये लेंथ हमारा मिल गया 300, मतलब ये साइज टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक, फिर minus two into clear cover, two इधर एक क्लियर कवर इधर एक, टोटल दो क्लियर कवर हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक, तो इसलिए मैं यहाँ पे दो माइनस किया हूँ। Plus two into ten D, ten D कब लेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ हुक में, हुक लेंथ जो हमारा टेन डी, तो यहाँ पे दो हुक है तो इसलिए मैं यहाँ पे टू इंटू टेन डी लिया हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे थ्री इंटू नाइन्टी डिग्री, देखिए ये जो Ring है इसमें हमारा इस Ring में 90 डिग्री जो एंगल है वो हमारा तीन है, जैसे वन टू और थ्री, इसलिए मैं यहाँ पे थ्री इंटू नाइन्टी डिग्री लिया हूँ। और दो नंबर्स ऑफ बेंड जो हुआ है वो है 135 डिग्री, ठीक है। तो ये दोनों समझ में आ गया। थ्री नंबर्स ऑफ बेंड है 90 डिग्री का, वन टू एंड थ्री, और टू नंबर्स ऑफ बेंड है 135 डिग्री। अब इसका कैलकुलेशन देखिए, इसका कैलकुलेशन करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक तो हमारा zero point four four zero आएगा। सेम हमारा ये इसका लेंथ विड्थ क्लियर कवर में डिडक्ट किया तो हमारा उसका भी सेम आ गया zero point double four zero plus two into ten D. Two into ten D कहने का मतलब है डाया ऑफ बार। अब देख रहे हैं यहाँ पे एट एम एम का है। तो यहाँ पे सभी डायमेंशन जो है हमारा एम एम में है, इसलिए zero point zero in zero eight यहाँ पे है। अभी देखिए three into ninety degree, ninety degree में यहाँ पे मेंशन है कितना लेंगे टू डी, और one one thirty five degree bend में लेंगे थ्री डी। यहाँ पे वही मेंशन किया गया है नाइन्टी डिग्री के जगह पे टू डी और वन थर्टी फाइव डिग्री पे थ्री डी। अब ये टोटल को जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा टोटल Cutting Length निकल के आ जाएगा one thousand one hundred thirty six M M। ये सभी डायमेंशन जो है एम एम में है। तो शायद आप लोगों को Cutting Length of Ring समझ में आ गया होगा। तो आप बने रहे मेरे साथ, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। धन्यवाद।